दुनिया की सबसे सांथ जगे कोई पहाड, जंगल या अंतरिच नहीं है बलकि यह एक कमरा है जहाँ पर इतनी सांती होती है कि इनसान यहाँ पर 45 मिनट से ज्यादा नहीं रह सकता है यह कमरा एन कोईक चैंबर है कमरा अमेरिका के मिनिसूटा में इस्थित है यह एक लेवेटरी है गिनेज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में यह दुनिया का सबसे सांत कमरा माना गया है इसे लेवेटरी एनिकोटिक कच कहा जाता है जिसका अर्थ है कि यहाँ पर कोई भी प्रतिधोनी नहीं होती क्योंकि कमरा 99.99% ध्वनी को अबजर्व कर लेता है इस लेवेटरी का उपयोग विभिन निर्माताओं द्वारा उतपात की मात्रा और ध्वनी की गुणवत्ता का परिछण करने के लिए किया गया है यहाँ इतनी सांती है कि अगर कोई विक्ती 45 मिट से ज़्यादा रहा तो वैप पागल हो सकता है अगर सांती को एक पेरिमीटर में मापा जाए तो सोते समय हमारे बेडरूम में 30 डेसिमल सांती रहती है जबकि इस लेटरी में माइनस 9 डेसिमल की सांती रहती है इस हिसाब से आप अन्दाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर कितनी सांती रहती है यह 3.3 फुट मोटी फाइवर ग्लास धोनी बेज और इंसुलेटेड इस्टील और एक फुट मोटी कॉंक्रीट की दोहरी दिवारों से बना हुआ है इस कमरे में तो लोग टूर के लिए जा सकते हैं लेकिन उन्हें बहुत ही कम समय के लिए वहां रहने की इजाज़त दे जाती है जो भी वहां जाता है वो अधिकारी उस पर कड़ी नजर रखते हैं लैब की वेबसाइट के अंसार केवल मीडिया के सतस्तों को लंबे समय तक अकेले कच में रहने की अन्मती है इस रुपोर्ट में सबसे ज़्यादा 45 मिनट तक वहां पर रुका था ज़्यादा तर लोग इसमें से भी कम समय से वहां पर भाग जाते हैं जब यहां पर इतनी सांती है जब कोई बेक्ती वहां पर सांस भी लेता है तो उसके दिल की धड़कन, बहता खून, फेफ़णों की अवाज सब कुछ सुनाई देती है यह सब सुनना एक नॉर्मल इंसान को पागल बना देगा बहुत बहादूल लोगों ने वहां पर रहने की कोसिस की लेकिन 45 मिनट से जादा कोई भी वहां पर टिक नहीं पाया इस कमरे में आप केबल वहां पर जमीन पर बैठ सकते हैं और जब आप सरीर खुद आवाज करेगी तो आपका अंतरमन इन आवाजों को सुन नहीं पाएगा क्योंकि तब आप खुद एक आवाज बन जाएंगे झाल